राधे राधे दोस्तों, vastu tips for home channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो हम अक्षय तीज पर पति वशीकरण का एक ऐसा उपाय लेकर के आए हैं, जिसको करने से पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है और पति अपनी पत्नी को मान सम्मान देता है। क्योंकि दोस्तों, अक्षय तीज के दिन सतयुग प्रारंभ हुआ था। भगवान परशुराम जी का जन्म भी अक्षय तीज को हुआ था। अक्षय तीज को ही पृथ्वी पर गंगा का अवतरण हुआ और अक्षय तीज के दिन बांके बिहारी के चरण दर्शन किए जाते हैं। दोस्तों, अक्षय तीज के दिन जो कोई उपाय किया जाता है वो अक्षय हो जाता है, उसके अनंत पुण्य की प्राप्ति होती है। अगर पति कलेश करता है, बात नहीं मानता, घर में जो है पैसा कमा कर के ला कर के नहीं देता, इस तरह से अगर पति गुस्सा भी दिखाता रहता है, उन सभी के लिए अक्षय तीज के लिए आपको एक उपाय करना है। आपको करना यह है कि भगवान श्री राधा कृष्ण की फोटो या विष्णु भगवान की फोटो के सामने पत्नी को बैठ जाना है और ग्यारह दाने चावल के पीले करें और उन चावल के दानों को पीला करके भगवान के आगे अर्पित कर देना है। एक घी का दीपक जलाना है जिसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दें और इसके बाद में थोड़ा सा सत्तू लेकर के सत्तू का भोग भगवान को लगाना है, उसमें तुलसी का पत्ता डाल देना है। और इसके बाद आपको पांच इलायची उन चावल के दानों के साथ में रख देनी है और पति वशीकरण की प्रार्थना करते हुए आपको ओम क्लीम मम पति वशकराय कुरु कुरु स्वा, ओम क्लीम मम पति वशकराय कुरु कुरु स्वा, ओम क्लीम मम पति वशकराय कुरु कुरु स्वा, इस मंत्र का आप जितनी बार कर सकते हो, ग्यारह बार, इक्कीस बार या इक्यावन बार आपको जाप कर लेना है। उसके बाद वो सत्तू को जो है पति को भी प्रसाद के रूप में जरूर दें और भी बच्चों को दे सकते हैं, पर सबसे पहले पति को दें। अगर पति पास में नहीं है तो पति की फोटो के सामने आप स्वयं खा सकते हैं और स्वयं भी प्रसाद के रूप में खाएं। और जो इलायची और चावल हैं उनमें इलायची के छिलके को निकाल करके इलायची के दाने और चावलों को पीस करके चूरन बना लें और किसी भी खाने की वस्तु में पति को खिला दें। दोस्तों, इस उपाय को करने से निश्चित रूप से पति का वशीकरण होगा और पति आपकी बात मानेगा। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को जय श्री राधे।